हेलो गाइज, कौन सा अफेटमेंट का बेटरी गाडी में लगाए इसके लिए हम लोग आज डिसकास करने वाए है, लाइक चलो हम एक चेक करते हैं, प्ले श्टोर पे जाते हैं, एक किसी भी कमपनी का हूप्लिकेशन हम लोग इसमें सेर्च कर लेते हैं लाइक एक्साइड बेटरी का करते हैं तो टाइप करेंगे एक्साइड बेटरी एप इसको इस्टॉल करेंगे ज्यादा कोई बड़ा एप्लिकेशन नहीं है 23 MB का एप्लिकेशन होगा जहाद तक मुझे आइडिया लग रहा है 2.4 MB जस्ट नॉर्मल सा है ठीक है कंपनी हमारे को क्या फैसलेटी में देती है यह कंपनी दिखते अंदर अप्लिकेशन उपर ओड़ा है ठीक है ऑटमोटीव एच्टीपेस जैंसेट निवरेवल सब कुछ है इसमें ऑप्शन आटमोटीवा चेक करते हैं कार के लिए हम चेक क करते हैं समय जाके जैसे कार एस्यूव सबसे नीचे जो मार्क दिया है उस पर क्लिक करते हैं सेलेक्ट मैनुफेक्चरर किस कंपनी का गाड़ी हम लोग है अपने पस और उसमें बैट्रियम जो सर्च कर रहे हैं लाकि मारूती का चेक कर लेता है मारूती शुजू की सेलेक् का लेते हैं कि किस मोलय का बैट्रियम लोग चाह रहे हैं किस गाड़ी के मोडल्स का ठीक है अब हम इसमें चले जाते हैं एंदर जाते यह कंपनी बताती हैist इंपने कर ती आम्नम शिफ्ट का सॉच करते यह हम ऑम नौर्मल शिफ्ट का सर्च करते है help सेलेक्ट फ्यूल पेट्रोल फैंट दा बैटरी थर्टिफाइब एज का बैटरी हमारे को रिकमेंड करती कंपनी कि आप यह लगाई है तो आपकी जो एलेक्ट्रिकल कैपेसिटी गाड़ी का उसके अकोडिंग यह बहुत ही अच्छा फिट्मेंट होगा यह इतना सारा मोडल इसलिए दिया है अलगलग वारंटी का बैटरी किसी का नेट जैसा है उसको 44 मांच चाहिए किसी को 12 मांच का चाहिए वो उसके एकोटिंग उसको पर्चिस कर सकता है बेसिकली कम एच का बैटरी लगाने से सस्ता तो मिल जाएगा लेकिन हमारे को उसमें तब ही जब उसका फिटमेंट टीक होगा और अगर कैपेसिटी जाता होगा तो अंदर का जो एलेक्ट्रिकल कैपेसिटी उसका कुछ वाइरिंग है उसको वो डेमेज कर देगा इसलिए हमेश्या ध्यान रखें कि जब भी रॉंग फिटमेंट का बैटरी हमारे को नहीं ले